इस वीडियो में Computer के 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में बार-बार पूछा गया है। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है, Computer निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? अंडरस्टैंडिंग, आउटपुटिंग, इनपुटिंग और इसके अलावा प्रोसेसिंग। तो अगर हम, अ, बात करें यहाँ से अंडरस्टैंडिंग का, तो ये कार्य Computer नहीं करता है। इसके अलावा Computer पर अगर आपको काम करना होगा तो इनपुट देना होता है, तब इसके बाद प्रोसेस होता है और उसके बाद आउटपुट मिलता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, 1 मेगाबाइट कितने बाइट के बराबर होता है? यानी अगर हम यहाँ से 1 एमबी यानी कितने बाइट के बराबर 1 एमबी होता है, तो यहाँ से आपका सही ऑप्शन होगा 1024 बाइट, यानी 1024 बाइट में आपका 1 एमबी होता है। उसी तरह अगर हम यहाँ से 1024 अगर एमबी की बात करें तो ये 1 जीबी के बराबर होगा। क्वेश्चन नंबर 3 है, भारत में निर्मित प्रथम, अ, Computer का क्या नाम है? भारत में निर्मित प्रथम Computer का क्या नाम है? अशोक, सिद्धार्थ, बुद्ध या आर्यभट्ट? सही आंसर होगा option number B Siddharth. Bharat का पहला, अ, न-, निर्मित प्रथम Computer का नाम क्या है? सिद्धार्थ। नेक्स्ट है, ईडीपी क्या है? ईडीपी का पूरा नाम क्या है? सही आंसर होगा option number C electronic data processing, electronic data processing. Next है, Computer में सूचना किसे कहा जाता है? Computer में सूचना किसे कहा जाता है? सही आंसर होगा एकत्रित डेटा को। जो भी डेटा आप इंटर किए वो सारा डेटा जब एकत्रित हो जाता है उसे हम क्या कहते हैं? सूचना कहते हैं, इंफॉर्मेशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है, Computer में डेटा किसे कहा जाता है? Computer में डेटा किसे कहा जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी चिन्ह व संख्यात्मक सूचना को। जो भी चिन्ह है या जो संख्यात्मक सूचना है इन सभी को हम क्या कहते हैं? डेटा कहते हैं। या ये भी कह सकते हैं आप कि Computer में जो भी कुछ आप इनपुट करते हैं वो डेटा कहलाता है। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? सही आंसर होगा option number D CPU. CPU का पूरा नाम होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। जो भी आप इनपुट करेंगे सीपीयू में प्रोसेस होगा और उसके बाद आउटपुट मिलेगा। नेक्स्ट है, Computer में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? Computer में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? सही आंसर होगा option number B input. Next है, एटीएम क्या होता है? एटीएम क्या होता है? बिना स्टाफ के नकदी देना, बिना स्टाफ का नकदी देना। आप देखते होंगे वहां पर कोई भी आदमी नहीं होता, फिर भी आप वहां पर उस मशीन की मदद से आप नगद निकाल पाते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है, Computer प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किया जाता है। Computer प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन को किस में परिवर्तित कर, नंबर, इनपुट या डेटा या सभी कथन सत्य है। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, Computer में प्रोसेस जो भी होता है प्रोसेस को द्वारा जो है इंफॉर्मेशन, अ, जो होता है इंफॉर्मेशन में, मतलब कहने का मतलब है कि Computer प्रोसेस द्वारा डेटा को इंफॉर्मेशन में क्या कर दिया जाता है, परिवर्तित कर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 11 है, प्रथम गणना यंत्र है, first calculating machine. First calculating machine कौन सा होगा? एबेकस होगा। Computer के क्षेत्र का सबसे पहला मशीन क्या था? एबेकस था। इसमें दो काम होता था, जोड़ने का और घटाने का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? प्रमुख मेमोरी जो मेन मेमोरी होता है किसके समन्वय से कार्य करती है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सीपीयू। पूरा नाम क्या होता है? Central processing unit. इसी में आपका रैम ऑप्शन भी है। रैम का पूरा नाम क्या होता है? Random access memory. नेक्स्ट है, Computer द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम। Computer द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम, आउटपुट, डेटा, इनपुट या मेमोरी। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आउटपुट। यानी Computer द्वारा जो आउटपुट जो मिलता है, जो प्रोड्यूस होता है, उसे हम क्या कहते हैं? आउटपुट कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है किसके जरिए? सीपीयू के द्वारा। नेक्स्ट है, I M A C एक प्रकार का है। I M A C क्या है? किसका एक टाइप है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी मशीन का। क्वेश्चन नंबर 16, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? सही आंसर होगा option number B iron oxide का। नेक्स्ट है, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया था? इंटीग्रेटेड सर्किट जो होता है, आईसी जो होता है, ये Computer के थर्ड जनरेशन में यूज किया गया था और इसका विकास किसने किया है? सही आंसर होगा option number C J S Kilby ने। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? सही आंसर होगा option number B Joseph Mary. Next है, Computer के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? Computer के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? राइट आंसर होगा option number C von Neumann का। नेक्स्ट है, एनालिटिकल इंजन का निर्माण किसने किया था? एनालिटिकल इंजन का निर्माण किसने किया था? सही आंसर होगा option number B Charles Babbage. Pacman नामक प्रसिद्ध Computer किस काम के लिए बना था? पैकमैन नामक प्रसिद्ध Computer किस काम के लिए बना था? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी खेल के लिए। नेक्स्ट है, किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था? किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया? सही आंसर होगा option number A Blaise Pascal. Next है, किसने पंच कार्ड का आरंभ किया? किसने पंच कार्ड का आरंभ किया? पास्कल, पावरस, जैकवार्ड इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है, Computer के बुनियादी संरचना का विकास किया था Jacquard, Blaise Pascal, John Mauchly या चार्ल्स बेबेज। सही आंसर होगा option number D Charles Babbage. Next है, सामान्य रूप से प्रयुक्त किया जाने वाला Computer है। What is a commonly used computer? सही आंसर होगा option number D digital computer. Cray क्या है? क्रे एक क्या है? मेनफ्रेम है, सुपर है, मिनी है या माइक्रो Computer है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी में क्रे एक सुपर Computer है और पहले भी हम बोल चुके हैं दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे महंगा और सबसे तेज सुपर Computer होता है। विश्व का सबसे पहला सुपर Computer कब बना? विश्व का सबसे पहला सुपर Computer कब बना? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1976, 1976 में। पहला Computer माउस किसने बनाया था? पहला Computer माउस किसने बनाया था? ऑप्शन नंबर ए होगा डॉक्टर डगलस एंजलबर्ट। नेक्स्ट है, डिजिटल Computer किस सिद्धांत पर कार्य करता है? डिजिटल Computer किस सिद्धांत पर कार्य करता है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए गणना। अंतिम क्वेश्चन है, निम्न में से तेज कौन सा है? निम्न में से तेज कौन सा है? Which is which of the following is faster, RAM, register, cache या सीडी रोम? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रजिस्टर। ये था आपका तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैक्सिमम एग्जाम में पूछा गया है। चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।